लॉरेंस के जाल में Salman Khan फंस चुके थे, लेकिन 14 अप्रैल के दिन Salman Khan के घर के बाहर जिन दो लोगों ने फायरिंग करी, अगर उनकी घड़ी पांच मिनट के लिए ना रुकती तो शायद आज Salman Khan इस दुनिया में नहीं होते। 14 अप्रैल की घटना हर किसी को याद है, जब Salman Khan के गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर ताबड़तोड़ फायरिंग हुई थी। अब जब चार्जशीट दाखिल हुई है और चार्जशीट में जो निकल करके आया है, शायद अगर उसे Salman Khan भी पढ़ेंगे तो शायद उनका बीपी भी हाई हो जाएगा। इस घटना पे विस्तार से बात करेंगे, मेरे साथ मेरे सहयोगी अभिषेक मौजूद हैं। अभिषेक, इस घटना को हर कोई जानता है, 14 अप्रैल के दिन जो हुआ, लेकिन इस घटना को विस्तार से मुझे लगता है कई सवाल अभी भी हैं जिनके जवाब नहीं लोगों को मिले। सबसे पहले Lawrence Bishnoi की अगर मैं बात करूं तो Lawrence Bishnoi के खिलाफ दो चार्जशीट पेश की हुई है। पहले में Salman Khan की जिंदगी के वो राज हैं जो शायद किसी को नहीं पता, दूसरे में लॉरेंस की कहानी बताई गई है। तो इन दो चार्जशीट में क्या निकल के आया है, आप बताइए।
सबसे पहले बात करते हैं हम लोग नंदिनी पहली चार्जशीट की, क्योंकि Salman Khan से बहुत लोग जुड़े हैं और Salman Khan की ज़िंदगी पर, Salman Khan के घर पर जो 14 अप्रैल के दिन हुआ था, उसकी पूरी कहानी मुंबई पुलिस ने अपने चार्जशीट में एक एक शब्द लिखा है। उसमें ये तक लिखा है मुंबई पुलिस ने कि जब 14 अप्रैल को ये लोग उसके घर के बाहर गए थे तो उसी, उससे कुछ दिन पहले Lawrence Bishnoi ने उन दोनों से कहा था कि तुम लोग तैयार हो जाओ, तुम्हारा काम बहुत शानदार होगा, तुम्हें जो चाहिए वो मिलेगा। ये लोग पनवेल वाले फार्म हाउस की रेकी करने भी गए थे, वहां रूम किराए पर ले रहे थे, लेकिन कोई रूम किराए पर देने को तैयार नहीं था। उसके बाद वहां के कुछ लोकल लोगों की मदद ली इन लोगों ने, उसके बाद उसके फार्म हाउस की रेकी की। लेकिन चौंकाने वाली बात, ये जो पाँच मिनट वाली बात आपने कही है नंदिनी, वो Salman Khan के बयान से निकलकर सामने आता है। मैं पढ़कर बताता हूं दर्शकों को, Salman Khan का जब बयान रिकॉर्ड हुआ, जब मुंबई पुलिस ने उनको बुलाया, जब मीडिया में ये बात आई कि सलमान कह रहे थे कि किसी से डरते नहीं, लेकिन चार्जशीट में जो Salman Khan का बयान दर्ज है उसमें वो क्या कहते हैं, जरा गौर से सुनिएगा कि मैं प्रोफेशन से एक फिल्म स्टार हूं, Hindi फिल्म इंडस्ट्री में पिछले 35 सालों से काम कर रहा हूं। बांद्रा के बैंड स्टैंड के पास मेरे घर गैलेक्सी अपार्टमेंट के पास कई मौकों पर लोगों की, फैंस की और शुभचिंतकों की भीड़ जमा होती है। मैं वहां जाता हूं, बालकनी में कभी हाथ हिलाता हूं और उसके आगे वो ये भी कहते हैं कि कभी सुबह पाँच बजे तो कभी रात में मैं बालकनी में चला जाता हूं। और ये बात मुझे लगता है लॉरेंस के लोगों को पता थी, तभी वो सुबह के चार पचपन बजे, चार बजकर पचपन मिनट पर वो लोग इस वारदात को अंजाम देते हैं। आप जरा सोचिए, Salman Khan खुद कहते हैं कि मैं कभी-कभी सुबह भी चला जाता हूँ, किसी भी टाइम चला जाता हूँ। आमतौर पर लोगों के बालकनी में घूमने का टाइम पाँच, चार पाँच बजे होता है। तो क्या लॉरेंस के शूटर्स जो आए थे, जो आप सवाल उठा रही हैं जिसका जिक्र चार्जशीट में नहीं है, तो क्या ये बात ये हुई थी कि मतलब Salman Khan की जो जानकारी इन लोगों ने निकाली थी वो मुंबई पुलिस की सुरक्षा के आगे इनकी जानकारी फेल हो गई, या फिर Salman Khan उस दिन समय से उठे ही नहीं? Salman Khan बताते हैं खुद चार्जशीट में कि चार पचपन बजे जब पुलिस बॉडीगार्ड ने मुझे आकर बताया कि आपके घर के बाहर इस तरीके की वारदात हुई है, मुझे और मेरे परिवार को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही है, तो मुझे लगा मतलब थोड़ी देर के लिए कि ये क्या हो रहा है। और अब तक जो सलमान लॉरेंस का नाम नहीं लेते थे, कहते थे मैं लॉरेंस को जानता तक नहीं हूं, उन्होंने उनके हवाले से इस चार्जशीट में ये लिखा गया है कि Salman Khan ने बाकायदा कहा है कि मुझे विश्वास है कि Lawrence Bishnoi के गैंग के लोगों ने मेरे बालकनी पर इस तरीके के वारदात को अंजाम दिलवाया है।
जिस तरह से अभिषेक आपने कहा, जो Salman Khan का भी बयान आपने बताया कि उन्होंने पांच मिनट ही बोला था, हालांकि इन्होंने लिखा है कि मैं सो रहा था कमरे में, लेकिन तब मुझे कुछ ऐसा लगा जैसे कोई पटाखे फोड़ रहा हो, तब उनको पता चला कि उनके घर फायरिंग हुई है। ये जो पूरे पांच मिनट का खेल है अभिषेक, स-, मान लीजिए कि सलमान अगर पांच मिनट पहले उठ जाते और अगर बालकनी में चले जाते तो क्या होता?
ये तो वही सवाल है नंदनी कि क्या होता, कुछ कहा नहीं जा सकता है, जिंदगी का कोई पता नहीं है। लेकिन Salman Khan की सुरक्षा जिस तरीके से बढ़ाई जानी चाहिए, ये घटना इसलिए हम लोग बात नहीं कर रहे हैं कि पांच मिनट की देरी होती तो Salman Khan के साथ क्या होता।
जी।
हम लोग इसलिए इस पे फोकस हैं कि मुंबई पुलिस को ये समझना चाहिए कि कैसे लॉरेंस जैसे लोगों के पास Salman Khan की एक एक मिनट की रिपोर्ट पहुंच रही है।
एग्जैक्टली।
आप सोचिए, पनवेल वाले फार्म हाउस पे Salman Khan कब जाते हैं? मार्च 2024 में जब ये लौटे थे, जब वहां गए थे ये Salman Khan, तब भी वहां पे रेकी की कोशिश हुई थी, कुछ लोग पकड़े गए थे। और चार्जशीट में नंदनी मुंबई पुलिस ये भी बताती है कि लॉरेंस के सामने सिस्टम ने ऐसे घुटने टेके हैं, ऐसे घुटने टेके हैं कि Lawrence Bishnoi अंदर बैठकर, जेल में बैठकर सिग्नल ऐप के जरिए वो कैसे बातचीत करता है मैं आगे बताऊंगा, उसकी दूसरी चार्जशीट है।
जी।
लेकिन Lawrence Bishnoi कैसे राजस्थान की जेल में बैठ, सॉरी गुजरात की जेल में बैठकर, लॉरेंस के इतने जेल ट्रांसफर होते हैं कि मुझे लगता है कि लोगों के लिए याद करना भी मुश्किल है।
जी।
कभी राजस्थान, कभी दिल्ली, कभी गुजरात। अभी फिलहाल गुजरात के साबरमती जेल में है। गुजरात का वो जेल इतना हाई सिक्योरिटी वाला है, उसके बावजूद वो उससे फोन कर लेता है पाकिस्तान में। लेकिन वो कहानी अलग है। ये कहानी ये है कि जो दो लोग सागर और विक्की गए थे, इनकी पहली मुलाकात की कहानी भी मुंबई पुलिस ने इस चार्जशीट में लिखी है।
जो इसलिए जानना जरूरी है लोगों को ताकि जो लॉरेंस के पक्ष में कमेंट लिखते हैं ना, वो ये समझ सके कि लॉरेंस जैसे लोग हैं कैसे आखिर। वो अपने मुंबई पुलिस अपने चार्जशीट में लिखती है कि उसको सागर पाल जो है, जो आरोपी है, वो बताता है कि 2020 में जब कोरोना से लोग परेशान थे तो उसका एक दोस्त था अंकित, उसने कहा था कि तुम आओ, उसके पास काम नहीं था। उसने कहा कि वो जालंधर में एक स्पेयर पार्ट्स की कंपनी में काम कर रहा था, तो उसने कहा था कि तुम आओ, तुम्हें कुछ काम दिलवाएंगे। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, जब ये जालंधर गया तो पता चला कि लॉरेंस का एक भाई जो अनमोल बिश्नोई है उसके कांटेक्ट में ये है, और वहां से इन लोगों का ब्रेन वॉश करके ऐसे तैयार किया गया था कि जब ये लोग निकले थे ना Salman Khan के घर करने के लिए, घटना को अंजाम देने के लिए घर के बाहर, तो इनके सामने अगर कोई और भी आ जाता ना तो वो उसको रास्ते से हटाने में देरी नहीं करते। इनके दिमाग में इस तरीके की चीजें भर दी गई थी।
ये मैं दूसरी चार्जशीट की आपसे सवाल करूंगी, लेकिन उससे पहले जैसे आपने बताया कि गुजरात की जेल में इस समय लॉरेंस है, सबसे बड़ा सवाल यही होता है गुजरात की जेल की सिक्योरिटी कितनी टाइट है, ये हमें आपको दर्शकों को पता है, लेकिन गुजरात में बैठकर मुंबई तक प्लानिंग करना आप समझ रहे हैं। सवाल यही होता है कि लॉरेंस ने आखिरकार गुजरात में बैठकर मुंबई से कैसे प्लानिंग की? पुलिस ने जो जो अपनी जांच में लिखा है उससे कई सवाल जो हैं इस समय निकल करके आ सकते हैं। मैं चाहूंगी कि आप एक बार बताइए कि ये पूरा हुआ कैसे था जांच।
चौदह अप्रैल की घटना थी, मई जून जुलाई अगस्त चल रहा है अभी। आप सोचिए चार महीने में दो किरदार, जो दो आरोपी पकड़े थे इन्होंने, दो किरदार, चार महीना का टाइम, और उसके बाद तीन चार अलग अलग शहरों में पुलिस जब एक के बाद एक तार जोड़ती है तो विदेशों तक तार जुड़ते हैं, और उसके बाद इनको ये पता चलता है कि लॉरेंस तो जो कर रहा है वो कर ही रहा है, लॉरेंस वो आका है, जैसे आपने घर में देखा है ना कि सारी चीजें तय हो जाती है नीचे लेवल पे परिवार में, उसके बाद घर के जो मुखिया होते हैं उनके पास फाइनल डिसीजन के लिए एक बार आदमी जाता है और उनसे पूछता है हाँ या नहीं। अगर उन्होंने नहीं कह दिया तो फिर वो काम नहीं होगा, हाँ कह दिया तो हाँ होगा। ये लॉरेंस वही उसी टाइप का आदमी है। लॉरेंस के नीचे बैठा गोल्डी बराड़ जो विदेश में है, उसने सारी प्लानिंग कर ली थी। इसका भाई अनमोल बिश्नोई सारी प्लानिंग कर लेता है, और ये सब लॉरेंस के इशारे पर ही होता है, ऐसा नहीं है कि बिना लॉरेंस की अनुमति के होता है। लास्ट में लॉरेंस ही फाइनल करता है, इनको बताता है कि ये तारीख चुनो, इस दिन वहां पर जाओ, इस टाइम जाओ, क्योंकि उसका दिमाग इतना शातिर है कि दिल्ली के तिहाड़ के जेलर जो जिनका वीडियो वायरल होते रहता है, जो ऑफिसर हैं, वो कहते हैं कि बॉडी बिल्डर हैं, वो कहते हैं कि लॉरेंस तो बहुत अनुशासित कैदी है, लेकिन हालत यह है कि वो अंदर से ग्रुप चलाता है और अधिकारियों को पता तक नहीं है।
तो क्या मैं ये समझूं कि जेल के अंदर लॉरेंस नए लोगों से मिलता है या कुछ नए लोग की अनुमति है लॉरेंस को मिलने दिया जाए तब जाके इतनी बड़ी प्लानिंग को अंजाम दिया गया?
नहीं, इस सवाल को समझने के लिए हम लोगों को उसके दो, जो दो चार्जशीट की हम लोग बात कर रहे थे ना, उस दूसरी चार्जशीट पर आना होगा। वो जो दूसरी चार्जशीट है एसआईटी की, वो इस पूरे देश के सिस्टम की पोल खोल रही है। लॉरेंस जेल में बैठकर जो इंटरव्यू 14 मार्च को देता है, वो इंटरव्यू आपको पता है रिकॉर्ड कब हुआ था? सितंबर 2022 में। छह महीने बाद बड़े प्लानिंग के तहत वो इंटरव्यू ब्रॉडकास्ट होता है और एसआईटी की जांच में यह पता चलता है कि लॉरेंस ने जो पहला इंटरव्यू दिया वो पंजाब के खरड़ में पुलिस कस्टडी में ही रिकॉर्ड हुआ था। मतलब सोचिए किस लेवल से लोग मिले हुए हैं उससे। और ये हालत तब है जब पंजाब के तब के डीजीपी गौरव यादव कह रहे थे कि नहीं, इसके बाल कटे हुए हैं, इसका हुलिया बदला हुआ है, मेरे यहाँ का इंटरव्यू है ही नहीं, मैं मान ही नहीं सकता हूं। गुस्से में थे, लेकिन एसआईटी जांच में पता चला है कि पंजाब पुलिस की कस्टडी में हुआ है। और उससे भी चौंकाने वाली बात सुनिए आप, ये तो चौदह मार्च की घटना थी, सत्रह मार्च को एक और इंटरव्यू आता है लॉरेंस का, और वो कहां रिकॉर्ड होता है? राजस्थान की जयपुर सेंट्रल जेल में। जयपुर सेंट्रल जेल कितनी हाई सिक्योरिटी का एरिया है, सब जानते हैं। तो ये जो आप कह रही हैं कि लॉरेंस क्या नए नए लोगों से मिलता है, वो इसी चार्जशीट में कहानी उसकी लिखी है। और वो कहानी ये है कि जो लॉरेंस जो मोबाइल से फोन करता है, जिस सिग्नल ऐप का इस्तेमाल करता है, उसमें ये लोग एक बॉक्स कॉल की तकनीक अपनाते हैं। वो बॉक्स कॉल क्या है कि उसको पुलिस ना तो इंटरसेप्ट कर पाती है, ना उसका लोकेशन ट्रेस कर पाती है। अब उसने वहां बैठकर कहां के लोग से, कहां के व्यक्ति से बात की, उसको क्या निर्देश दिया, क्या आदेश दिया, उसको क्या मिशन बताया है, किसी को कुछ पता ही नहीं चलता है। लॉरेंस तो हमको लगता है जो जेल का हाई सिक्योरिटी एरिया है, जो अंडा सेल तक होता है, वहां तक रखा गया है। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि कभी इसने कहा हो अंदर से या फिर बाहर इसका ग्रुप कमजोर पड़ गया हो। ये हालत है देश में कि जो एसआईटी जांच कर रही है उसको ये लिखना पड़ रहा है कि लॉरेंस स्लीपर सेल चला रहा है। अब स्लीपर सेल कितना बड़ा वर्ड है बताने की जरूरत नहीं।
अभिषेक, इन सारे सवालों के बाद एक सवाल पुलिस प्रशासन पे भी खड़े होते हैं। जिस तरह से आपने कहा कि सिक्योरिटी के अंदर रह के अगर Lawrence Bishnoi एक बॉक्स कॉल के जरिए सारे काम कर रहा है तो ये एक तरह से खतरनाक भी साबित होता है। तो फिर आप सवाल ये खड़ा होता है कि फिर आप किस बयां पे उनको जेल, उसको जेल में रखते हैं, किस बयां पे पुलिस अपनी सिक्योरिटी देती है? तो फिर जेल के अंदर किसी कैदी को बैठाने का मतलब नहीं हुआ। अगर जैसे आपने कहा सिग्नल ऐप के जरिए लोग एक दूसरे से बात करते हैं। अच्छा, अब आगे इस केस में क्या होने वाला है, मेरा आखिरी सवाल है आपसे।
नहीं, ये लॉरेंस का तो देखिए क्या होगा, लॉरेंस ऑलरेडी जेल में है। मैं अभी पढ़ रहा था कुछ दिन पहले ही, तो मुझे पता चला कि लॉरेंस जेल में तो अपराध करके है ही, लेकिन वो जेल में अपनी मर्जी से भी है, क्योंकि उसको पता है बाहर आएंगे तो बाहर दुश्मन बहुत बैठे हैं, अंदर इनको सिक्योरिटी तगड़ी मिलती है, वहां इन तक पहुंचना मुश्किल होता है जो इनके दुश्मन हैं। लेकिन तिहाड़ जेल में जो घटना हुई थी उसके बाद से कई पुलिस अधिकारी बड़े बड़े हिले हुए हैं, टिल्लू ताजपुरिया के साथ जो हुआ था, तो उसके बाद से लॉरेंस लॉरेंस को लेकर तो एक बार यह भी जानकारी आई थी कि उसको दिल्ली में पुलिस रखना ही नहीं चाह रही है। वो कह रही है कि नहीं साहब, इसको रखा ही नहीं जा सकता तिहाड़ जेल में, इसको भेजो कहीं। भटिंडा जेल भेजा गया था, फिर गुजरात चला गया, अब गुजरात में है। लेकिन जो आप सवाल कर रही हैं कि ये जेल में इन लोगों को रखने का मतलब क्या है, तो मुझे तो लगता है कि सिस्टम इस लेवल पे सुधारना चाहिए, इस लेवल पे सुधारना चाहिए कि कैदी अगर अंदर है तो उसका कोई कनेक्शन बाहर होना ही नहीं चाहिए। इसके पास मोबाइल पहुंचाने वाले लोग कौन है? कोई बाहर से थोड़ी जाता होगा, ये तो जेल के अंदर के ही लोग होंगे। या तो फिर जेल में इतनी सिक्योरिटी इसके लिए नॉर्मल हो रखी है कि बाहर से लोग जा रहे हैं। अब आप सोचिए कि यूपी की जेल में मुख्तार अंसारी का बेटा जब पकड़ा जाता है, अब्बास अंसारी अपनी बीवी से मिलते हुए, तो तुरंत खुलासा हो जाता है, पता चल जाती है घटना। यूपी के हर जेल में हाई सिक्योरिटी एरिया है और यूपी के हर जेल में कैदी ये अभी पनाह मांग रहे हैं, ये कह रहे हैं कि कुछ भी हो लेकिन यूपी की जेल में ना आना पड़े। लेकिन हमारे देश के बड़े बड़े जेलों में, जिनको सब मतलब बहुत पहले से ये कहा जा रहा था कि ये हाई सिक्योरिटी वाले जेल हैं, वहां पर यह कहा जा रहा है कि लॉरेंस आसानी से अपना ग्रुप चला रहा है अंदर से, और एसआईटी भी रिपोर्ट देकर निश्चिंत हो जाती है, पुलिस वाले भी कुछ कर ही नहीं पाते हैं, ऐसा लगता है मतलब सुन।
तो ये मैं कहूं कि ये टू फेस टाइप का हो गया, आ, पुलिस प्रशासन का टू फेस्ड कहना सही होगा मुझे लगता है कि एक तरफ जेल में बैठकर एक जो है गैंगस्टर इतनी बड़ी प्लानिंग कर सकता है, वो भी सलमान खान के खिलाफ, एक एक मिनट का उनको उसको जानकारी है, और दूसरी तरफ जिस तरह से अभिषेक आपने मुख्तार अंसारी का एग्जाम्पल दिया, खैर अब जो चार्जशीट दाखिल हुई है उसके बाद से अब कार्रवाई आगे क्या होगी, इसमें सलमान खान का अब क्या नया बयान आता है, ये देखने वाली बात होगी। आपकी इस वीडियो के बारे में क्या राय है, हमसे अगर कोई सवाल छूट गया हो या आप चाहते हैं हम किसी टॉपिक पर बात करें, वो भी आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं।